Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम इस वीडियो में आपको आपके प्रोज के थर्ड लेसन Deep Water के जो शॉर्ट क्वेश्चंस दिए गए हैं, इसमें 14 क्वेश्चंस दिए गए हैं और उन सभी क्वेश्चंस के आंसर हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और फ्रेंड्स, इसके पहले हमने आपको इस लेसन का हिंदी एक्सप्लेनेशन भी बताया है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन इसमें है, where was the pool and what opportunity did it offer, यानी कि वह पूल कहाँ स्थित था और यह कौन सा अवसर प्रदान करता था। वेयर वॉज द पूल, वह पूल कहाँ पे था, and what opportunity did it offer, और वह कौन सा अवसर देता था। तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं, the pool was at the Y M C A in Yakima, यानी कि वह पूल याकिमा के वाई एम सी ए में स्थित था। It offered the opportunity of learning swimming, यानी कि यह तैरना, तैराकी सीखने का अवसर प्रदान करती थी। It offered the opportunity of learning swimming, या तैराकी सीखने का अवसर प्रदान करती थी। इट वॉज सेफ ऑल्सो, और वह सुरक्षित भी था। इट वॉज सेफ ऑल्सो, वह सुरक्षित भी था। तो इस तरह से हम इसका आंसर लिख सकते हैं। देखिए, इसमें क्वेश्चन में जितना पूछा गया है हम उसका आंसर बस उतना ही लिखेंगे। तो यहाँ पे बताया गया कि the pool was at the Y M C A in Yakima, वो पूल याकिमा के वाई एम सी ए में स्थित था। It offered the opportunity of learning swimming, और वह तैराकी सीखने का अवसर प्रदान करता था। इट वॉज सेफ ऑल्सो, और वह सुरक्षित भी था। तो इस तरह से हम फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what terror did Douglas have in his heart, यानी कि डगलस के हृदय में कौन सा डर था, हाउ और वो कैसे था। What terror did Douglas have in his heart, Douglas के दिल में कौन सा डर था, हाउ और वो कैसे था। तो जैसा कि आपको पता है कि जो विलियम डगलस हैं, इनको बचपन से ही पानी से डर था, और उसका कारण क्या था कि एक बार उनके पिताजी उनको कैलिफोर्निया के बीच पर ले गए थे और जहाँ पे एक लहर आई और वो उस लहर में गिर गए थे और पानी उनके ऊपर से चली गई थी, ऊपर से पानी की लहर चली गई थी और वो सांस भी नहीं ले पा रहे थे। तभी से उनके दिल में ये डर बैठ गया था। तो यही चीज़ हम इसमें लिख सकते हैं कि Douglas had the terror of the overpowering waves of water, यानी कि डगलस को पानी के तेज़ लहरों से डर था, पानी की जो तीव्र शक्ति है उससे उनको डर था। When he was just three और फोर ईयर्स ओल्ड, जब वो केवल तीन या चार साल के ही थे, his father took him to the beach in California, तो उनके पिताजी उन्हें कैलिफोर्निया के एक बीच पर ले गए। They stood together in the surf, यानी कि वे समुद्र के किनारे झाग में खड़े हुए थे। देन अ वेव केम, तभी एक लहर आई, एंड नॉक्ड हिम डाउन, और उसे गिरा दिया। तभी एक लहर आई और विलियम डगलस को उसने गिरा दिया। इट स्वेप्ट ओवर हिम, और वो लहर उनके ऊपर से गुजरी। ही कुड नॉट ब्रीद, और वो सांस भी नहीं ले पा रहे थे।
क्योंकि वो लहर उनके ऊपर से गुजरी इसलिए वे सांस भी नहीं ले पा रहे थे। Since then he had the terror, और तभी से उनके मन में यह डर बैठ गया। तो आई होप ये आंसर आपको समझ में आया होगा। अब इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चंस के आंसर देख लेते हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा थर्ड क्वेश्चन है कि what did the big bruiser of a boy do at the pool, यानी कि उस हट्टे कट्टे लड़के ने पूल पर क्या किया, वाई, और वो उसने क्यों किया ऐसा। उस हट्टे कट्टे लड़के ने पूल पर क्या किया और उसने ऐसा क्यों किया। तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं कि the big bruiser of a boy picked him up, यानी कि उस हट्टे कट्टे लड़के ने उसे उठा लिया, विलियम डगलस को उठा लिया, and tossed him into the deep end, और उसे गहरे वाले छोर पर पानी में उछाल दिया, यानी कि फेंक दिया। And tossed him into the deep end, और उसे पानी के गहरे वाले छोर पर गिरा दिया। ही डिड सो, उसने ऐसा किया, ओनली फॉर फन, केवल मजाक में, उसने ऐसा केवल मजाक में किया। He did so only for fun, उसने ऐसा केवल मजाक में किया, मज़े के लिए किया। तो इस तरह से इसका आंसर आप लिख सकते हैं बहुत ही शॉर्ट तरीके से। अब देखिए फोर्थ क्वेश्चन हमारा है कि how deep was the pool, यानी कि वह तालाब कितना गहरा था, पूल कितना गहरा था। What was there inside the water, और पानी के अंदर क्या था। इसमें पूछा गया है कि how deep was the pool, pool कितना गहरा था। What was there inside the water, और पानी के अंदर क्या था। तो जैसा कि आपको पता है कि वो जो पूल था वो एक ओर से दो से तीन फीट ही गहरा था, लेकिन दूसरी ओर वो नाइन फीट गहरा था। तो हम इसका आंसर लिख सकते हैं कि the pool was only two और three feet deep at the shallow end, यानी कि वो जो पूल था वो छिछले की तरफ, जहाँ वो छिछला था एक तरफ से, वो केवल दो या तीन फीट ही गहरा था। The pool was only two और three feet deep at the shallow end, यानी कि वो पूल छिछले ओर से केवल दो या तीन फीट ही गहरा था। And while it was nine feet deep at the other end, और जबकि वह दूसरे छोर पर नौ फीट गहरा था। और इसके बाद जो यहाँ पे पूछा गया कि what was there inside the water, इसके लिए आप लिख सकते हैं कि the awful yellow water was there inside, यानी कि पानी के अंदर, यानी कि अंदर क्या था, ऑफुल येलो वाटर, यानी कि भयानक पीला पानी था। The awful yellow water was there inside, यानी कि अंदर क्या था, भयानक पीला पानी था। तो आई होप ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे हम देख लेते हैं। तो देखते हैं फ्रेंड्स, हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है कि what happened to the legs of Douglas, यानी कि डगलस के पैरों में क्या हुआ।
इनसाइड द पूल यानी कि पूल के अंदर, पूल के अंदर डगलस के पैरों में क्या हुआ? How did he try to overcome that situation, और उन्होंने इस सिचुएशन पर काबू पाने के लिए कैसे कोशिश की? What happened to the legs of Douglas, यानी कि डगलस के पैरों को क्या हुआ? इनसाइड द पूल, पूल के अंदर। How did he try to overcome that situation, और इन्होंने इस सिचुएशन पर काबू पाने के लिए कैसे कोशिश की? तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं कि the legs of Douglas inside the pool were hung as dead weights, यानी कि पानी के अंदर डगलस के पैर बिल्कुल निर्जीव वजन की तरह हो गया था, निर्जीव चीज़ की तरह हो गया था, पैरालाइज्ड यानी कि जैसे उसमें लकवा मार दिया हो, एंड रिजिड और वो बिल्कुल कठोर हो गया था। तो फ्लेक्सिबल का मतलब लचीला होता है, इसका एंटोनिम यहाँ पे है रिजिड, जो लचीला ना हो। The legs of Douglas inside the pool were hung as dead weights, यानी कि पूल के अंदर डगलस के पैर बिल्कुल निर्जीव चीज़ की तरह हो गए थे, पैरालाइज्ड यानी ऐसा हो गया था जैसे लकवा मार दिया हो, एंड रिजिड और बिल्कुल कठोर हो गए थे। अब इसके बाद बताया गया कि इसको ओवरकम करने के लिए उन्होंने क्या किया। टू ओवरकम दिस सिचुएशन, इस सिचुएशन पर काबू पाने के लिए ही मेड अ स्ट्रेटजी, उन्होंने एक योजना बनाई, that he would spring from the bottom of the pool, कि वे पूल के पेंदी से, पूल के तल से वे छलांग लगाएंगे। That he would spring from the bottom of the pool, कि वे पूल के तल से छलांग लगाएंगे, and come to the surface, और वे ऊपर सतह पर आ जाएंगे, पानी की सतह पर आ जाएंगे। Then he would lie flat, तब वे बिल्कुल चिपटे होकर लेट जाएंगे, and reach the edge somehow, और जैसे तैसे किनारे पर पहुंच जाएंगे। जैसे तैसे का मतलब आप यहाँ पे बाई पैडलिंग भी कर सकते हैं, and reach the edge by paddling, और वे अपना पैर, हाथ पैर मारते हुए किनारे तक पहुंच जाएंगे। यही उन्होंने योजना बनाई थी। तो देखिए इसमें पूछा गया था कि उनके पैरों के साथ क्या हुआ था और उन्होंने इस सिचुएशन पर काबू पाने के लिए कैसे कोशिश किया था। तो आप लिख सकते हैं कि the legs of Douglas inside the pool were hung as dead weights, यानी कि डगलस के पैर पूल के अंदर बिल्कुल एक निर्जीव चीज़ की तरह लटके हुए थे। हंग का मतलब लटके हुए थे। The legs of Douglas inside the pool were hung as dead weights, यानी कि डगलस के पैर पूल के अंदर बिल्कुल निर्जीव चीज़ की तरह लटके हुए थे, पैरालाइज्ड, और ऐसा था जैसे कि उस पर लकवा मार दिया हो, एंड रिजिड और बिल्कुल कठोर हो गए थे।
To overcome this situation, और इस सिचुएशन पर काबू पाने के लिए ही मेड अ स्ट्रेटजी, उन्होंने एक योजना बनाई, that he would spring from the bottom of the pool, कि वे पूल के तल से छलांग लगाएंगे, and come to the surface, और पानी की सतह पर आ जाएंगे। Then he would lie flat, तब वे बिल्कुल चिपटे होकर लेट जाएंगे, and reach the edge somehow, और जैसे तैसे किनारे पर पहुंच जाएंगे। तो इस प्रकार से आप इसका भी आंसर लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसका भी आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम इसके आगे देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हाट टेरर सीज्ड डगलस, यानी कि डगलस को किस आतंक ने, किस डर ने जकड़ रखा था। What terror seized Douglas, Douglas को किस डर ने जकड़ रखा था। What was its effect on him, और इसका उन पर क्या प्रभाव पड़ा। What was its effect on him, और इसका उन पर क्या प्रभाव पड़ा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि the sheer stark terror of dying seized Douglas, यानी कि डगलस को एक अत्यधिक डर ने, एक भयानक डर ने, शीर का मतलब एकमात्र कह सकते हैं और स्टार्क का मतलब होता है एक्सट्रीमली, यानी कि बहुत ही ज़्यादा। The sheer stark terror of dying, यानी कि मरने के डर ने, सीज्ड डगलस, डगलस को जकड़ रखा था। The terror that knows no understanding, यानी कि ऐसा डर जिसमें दिमाग काम नहीं करता है। The terror that knows no understanding, वह डर जिसमें दिमाग काम नहीं करता है, एंड नो कंट्रोल, और जिस पर कोई कंट्रोल भी नहीं होता है, कोई नियंत्रण भी नहीं होता है। Its effect on him was that, और इसका उन पर यह प्रभाव पड़ा, दैट ही गॉट पैरालाइज्ड, कि वे पैरालाइज्ड हो गए, एंड रिजिड, और बिल्कुल कठोर हो गए, विद फियर, और डर से बिल्कुल कठोर हो गए, जड़वत हो गए, वो हिल डुल भी नहीं पा रहे थे। तो इसका इफेक्ट क्या हुआ कि वो बिल्कुल पैरालाइज्ड हो गए और हिल डुल भी नहीं पा रहे थे डर की वजह से। Even the screams in his throat, even the screams in his throat were frozen, और यहाँ तक कि उनके गले में जो उनकी चीख थी वो भी जम गई थी। Even the screams in his throat were frozen, यहाँ तक कि उनके गले में जो चीख थी वो भी जम गई थी। He could feel only his heart beat, वे केवल अपने दिल की धड़कन को ही महसूस कर पा रहे थे। तो उनको ऐसा लग रहा था जैसे वो बिल्कुल मर गए हैं, बस केवल उनके दिल की धड़कन से पता चल रहा था कि वो जिंदा हैं। तो केवल उन्हें अपने दिल की धड़कन ही महसूस हो रही थी। तो ये हो गया हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन। अब इसके बाद हम सातवां क्वेश्चन देखते हैं। What did Douglas do inside the water to save his life? What did Douglas do inside the water to save his life, यानी कि डगलस ने पानी के अंदर क्या किया टू सेव हिज लाइफ, अपनी जान को बचाने के लिए। डगलस ने अपनी जान बचाने के लिए पानी के अंदर क्या किया?
तो हम लिख सकते हैं कि टू सेव his life, अपनी जान बचाने के लिए Douglas decided to make a big jump, यानी कि डगलस ने एक कूद लगाने का निश्चय किया। As his feet hit the bottom, जैसे ही उसके पैर तल से टकराएंगे। अपनी जान बचाने के लिए डगलस ने डिसाइड किया कि जैसे ही उनके पैर बॉटम से यानी कि तल से टकराएंगे वो तुरंत एक लंबी छलांग लगाएगा। He hoped to move up to the surface of water. He hoped, उन्हें उम्मीद थी कि वे, अ, पानी की सतह पर आ जाएंगे। वे ऐसी जंप लगाएंगे कि पानी की सतह पर आ जाएंगे, लाइक अ कॉर्क, एक कॉर्क की तरह। ही होप्ड, उन्हें उम्मीद थी कि वे एक कॉर्क की तरह पानी की सतह पर आ जाएंगे। Then he would lie flat, और तब वे बिल्कुल चिपटे होकर लेट जाएंगे। ऑन इट यानी कि उस सतह पर, तब वे पानी की सतह पर बिल्कुल चिपटे होकर लेट जाएंगे। And paddle to the edge of the pool, और हाथ पैर मारते हुए किनारे तक पहुंच जाएंगे। तो फ्रेंड्स अब हम देख लेते हैं हमारा आठवां क्वेश्चन जो कि है how did all the effort cease, यानी कि सारा प्रयास कैसे थम गया। व्हाट हैपेंड देन, और तब क्या हुआ। सारा प्रयास कैसे थम गया और तब क्या हुआ। तो यहाँ पे बताया गया कि all effort ceased when he started coming down a third time, जब वह तीसरी बार नीचे आने लगा तो सारा प्रयास थम गया। और इसके बाद क्या हुआ ये चीज़ बताया गया कि देन ही रिलैक्स्ड, तब वह बिल्कुल शिथिल हो गया। Even his legs felt limp, और यहाँ तक कि उसके पैर भी बिल्कुल निर्जीव लग रहे थे। And blackness swept over his brain, और उसके दिमाग पर पूरा अंधेरा छा गया। ही बिकेम अनकॉन्शियस, वह बेहोश हो गया। There was no terror and no more panic, अब ना तो कोई डर था और ना ही कोई चिंता थी। He thought that he was dead, उसे ऐसा लगा जैसे कि अब वह मर गया हो। तो इस प्रकार से हम आठवें का आंसर लिख सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम देख लेते हैं हमारा नौवां क्वेश्चन जो कि है what was Douglas condition after getting escaped from the pool, यानी कि पूल से बच निकलने के बाद डगलस की कंडीशन क्या थी। ये इसमें पूछा गया है कि what was Douglas condition after getting escaped from the pool. तो फ्रेंड्स इसका आंसर हम लिख सकते हैं कि Douglas was weak and trembling after getting escaped from the pool, यानी कि पूल से बच निकलने के बाद डगलस बहुत ही कमज़ोर हो गए थे एंड ट्रेम्बलिंग, और वो कांप रहे थे। He shook and cried when he laid on his bed, यानी कि जब वे अपने बिस्तर पर पड़े हुए थे तो वे कांप रहे थे और रो रहे थे। Douglas was weak and trembling after getting escaped from the pool, pool से बच निकलने के बाद डगलस बहुत ही कमज़ोर थे और कांप रहे थे। He shook and cried when he laid on his bed, और जब वे बिस्तर पर पड़े हुए थे तो वे कांप रहे थे और रो भी रहे थे।
He could not eat that night, और वे उस रात खा भी नहीं पाए। He could not eat that night, वे उस रात खा भी नहीं पाए। Fear haunted in his heart, और उनके दिल में एक डर बना हुआ था। Fear haunted in his heart, यानी कि डर उनके दिल में गूंज रहा था बिल्कुल। The slight exertion would upset him, यानी कि थोड़ा सा ही प्रयास करने पर, थोड़ा सा भी बल लगाने पर वे बहुत परेशान हो जाते थे। The slight exertion would upset him, थोड़ा सा ही प्रयास करने पर या फिर थोड़ी सी ताकत लगाने पर वे परेशान हो जाते थे। तो ये कंडीशन थी उनकी जब वो पूल से बाहर आए थे। अब इसके बाद फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो फ्रेंड्स हमारा दसवां क्वेश्चन है, what did Douglas come to know a few years later, यानी कि कुछ साल बाद डगलस को क्या पता चला। What did he want then, और तब वो क्या चाहते थे। कुछ सालों के बाद डगलस को क्या पता चला और वो तब क्या चाहते थे। तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं कि a few years later Douglas came to know the waters of Cascades, यानी कि कुछ सालों के बाद डगलस को कैस्केड के झील के बारे में पता चला। A few years later Douglas came to know the waters of the Cascades, यानी कि कुछ साल के बाद डगलस को कैस्केड के वाटर्स यानी कि झील के बारे में पता चला। He wanted to get into them, और वह उस झील में जाना चाहते थे। वो क्या करना चाहते थे? He wanted to get into them, वे उस झील में जाना चाहते थे। तो ये बहुत ही छोटा सा आंसर था। अब इसके बाद हम ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं कि what did the instructor do to train Douglas, यानी कि टीचर ने डगलस को ट्रेन करने के लिए क्या किया। What did the instructor do to train Douglas, instructor यानी कि टीचर ने डगलस को ट्रेन करने के लिए क्या किया। तो जैसा कि आपको बताया गया है लेसन में कि the instructor put a belt around him, instructor ने यानी कि टीचर ने क्या किया, उन्हें एक बेल्ट से, एक पेटी से बांध दिया, to which a rope was attached, जिससे एक रस्सी बंधी हुई थी। The instructor put a belt around him, यानी कि टीचर ने उन्हें एक पेटी में बांध दिया, to which a rope was attached, जिससे एक रस्सी बंधी हुई थी। This rope went through a pulley, और ये जो रस्सी थी वो एक पुली से होकर जाती थी, that ran on the overhead cable, जो ऊपर के एक केबल पर चलती थी। तो the instructor put a belt around him, teacher ने क्या किया, उन्हें एक पेटी में बांध दिया, to which a rope was attached, जिससे एक रस्सी बंधी हुई थी। This rope went through a pulley, और यह रस्सी एक पुली से होकर जाती थी, that ran on an overhead cable, जो ऊपर एक केबल पर चलती थी।
He held on to the end of the rope, यानी कि वे रस्सी के एक छोर को पकड़े रहते थे। And Douglas swam like this, और तब डग-, डगलस इस प्रकार से तैरते थे। दस ही ट्रेंड हिम, और इस प्रकार टीचर ने उन्हें ट्रेन किया। तो फ्रेंड्स हमारा ये बारहवां क्वेश्चन है कि was Douglas satisfied after the training, क्या डगलस ट्रेनिंग के बाद संतुष्ट थे? इफ़ नो देन वाई, और यदि नहीं थे तो वो क्यों नहीं थे? इसमें पूछा गया कि क्या डगलस ट्रेनिंग के बाद संतुष्ट थे, और अगर वो नहीं थे तो क्यों नहीं थे? तो जैसा कि आप जानते हैं कि Douglas was not totally satisfied after the training, training के बाद भी डगलस पूरी तरह से संतुष्ट नहीं थे। तो हम लिख सकते हैं कि no Douglas was not satisfied, Douglas was not totally satisfied after the training, यानी कि डगलस ट्रेनिंग के बाद भी पूरी तरह से संतुष्ट नहीं थे। Because he was not sure, क्योंकि उन्हें विश्वास नहीं था that all the terror had left, कि उनका सारा डर जा चुका है। Because he was not sure, क्योंकि उन्हें विश्वास नहीं था that all the terror had left, कि उनका सारा डर जा चुका है। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। अब हम देखते हैं अपना तेरहवां क्वेश्चन, जो कि है where did Douglas go to clear his residual doubts, यानी कि डगलस के मन में जो अभी भी शक था उसे दूर करने के लिए वो कहाँ गए। What did he do for it, और इसके लिए उन्होंने क्या किया, यानी कि अपने डर को दूर करने के लिए उन्होंने क्या किया। तो जैसा कि लेसन में बताया गया है कि Douglas went up the Titan to Conrad Meadows, यानी कि डगलस टाइटन से लेकर कॉनरेड मीडोज तक गए, चारागाह तक गए। Up the Conrad Creek trail to Mead Glacier, और कॉनरेड क्रीक ट्रेल से लेकर मीड ग्लेशियर तक गए। डाइव्ड इनटू द लेक, झील में कूद लगाई। And swam across to the other shore, और उसके दूसरे किनारे तक तैर लगाया उन्होंने। And swam across to the other shore, और झील के दूसरे किनारे तक तैरे। एंड बैक, और वहाँ से वापस भी आए। Thus he cleared his residual doubt, और इस प्रकार उन्होंने अपने शक को दूर किया। तो वो कहाँ पे गए थे? Douglas went up the Titan to the Conrad Meadows, यानी कि डगलस टाइटन से लेकर कॉनरेड चारागाह तक गए। Up the Conrad Creek trail to Mead Glacier, यानी कि कॉनरेड क्रीक ट्रेल से लेकर मीड ग्लेशियर तक गए। डाइव्ड इनटू द लेक, झील में, अ, गोते लगाए। And swam across to the other shore, और तैरते हुए दूसरे छोर तक गए, उस झील के दूसरे छोर तक गए। एंड बैक, और फिर वहाँ से वापस भी आ गए। Thus he cleared his residual doubts, इस प्रकार उन्होंने अपने शक को दूर किया। तो ये हो गया हमारा तेरहवां आंसर, और आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके बाद हम लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
अब देखिए फ्रेंड्स, ये चौदहवां क्वेश्चन है, how was the experience a deep meaning for Douglas, यानी कि उस अनुभव का डगलस के लिए एक गहरा अर्थ क्यों था। How was the experience a deep meaning for Douglas, उस अनुभव का डगलस के लिए एक गहरा अर्थ कैसे था। तो जैसा कि इसके लेसन के लास्ट में बताया गया है कि the experience had a deep meaning for Douglas, यानी कि इस अनुभव का डगलस के लिए एक डीप मीनिंग था, एक गहरा अर्थ था। The experience had a deep meaning for Douglas, Douglas के लिए इस अनुभव का एक गहरा अर्थ था। बिकॉज ही हैड एक्सपीरियंस्ड, क्योंकि वे अनुभव कर चुके थे, both the sensation of dying and the terror it can produce, यानी कि वे मौत का भी अनुभव कर चुके थे और उससे जो डर होता है, मौत का जो डर होता है, उसे भी अनुभव कर चुके थे। क्योंकि वे मौत का भी अनुभव कर चुके थे और मौत के डर का भी अनुभव कर चुके थे। It can produce. He knew that in death there is peace, वे जान गए थे कि मौत में शांति होती है। ही न्यू, वे जान गए थे, that in death there is peace, कि मौत में शांति होती है। There is terror only in the fear of death, केवल मौत के डर में आतंक होता है, मौत के डर में केवल आतंक होता है। तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं कि the experience had a deep meaning for Douglas, इस अनुभव का डगलस के लिए एक गहरा अर्थ था। Because he had experienced both the sensation of dying and the terror it can produce, क्योंकि वे मौत का भी अनुभव कर चुके थे और मौत के डर का भी अनुभव कर चुके थे। He knew that in death there is peace, वे जान चुके थे कि मौत में शांति होती है। There is terror only in the fear of death, केवल मौत के डर का आतंक होता है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमने आपको इस पूरे लेसन में जो 14 क्वेश्चन दिए गए थे उन सभी का आंसर बता दिया है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और आप इसके अब नोट्स भी तैयार कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप, अ, पूरा सिलेबस अपना तैयार करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़े रहें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ, सभी क्लासमेट्स के साथ हमारे वीडियोज़ को शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.